हेलो स्टूडेंट्स, कैसे उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। आज की ये क्लास हमारी profit and loss की क्लास नंबर टू है। क्लास नंबर वन में मैंने आपको बेसिक और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए थे और ये क्लास नंबर टू है, इसमें आज हम पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि लगातार पेपर में आए हुए हैं। अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव या फिर कोई भी आप entrance exam देते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट इस तरह के सवाल वहाँ पे करने को मिलेंगे और आते होंगे तो आप कर पाओगे। तो चलिए पांच क्वेश्चन जो होंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कमेंट बॉक्स में बताना मुझे किन किन बच्चों को ये सवाल आते हैं और इनका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आने वाले सारे अपडेट आप तक पहुंचते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गए क्वेश्चन नंबर वन। और ध्यान दे लेना, अगर आपको यहाँ पे बेसिक नहीं पता तो इससे पहले वाली क्लास ले लीजिएगा प्रॉफिट लॉस की, उसमें आपको पूरा बेसिक बहुत अच्छे से समझाया गया। तो चलिए पहला क्वेश्चन करते हैं, बेस्ट ऑफ लक। पहले आपको प्रश्न ध्यान से पढ़ना है क्योंकि आधी जानकारी आपके क्वेश्चन में ही छिपी होती है। एक वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर दो सौ चालीस है। यदि लाभ बीस प्रतिशत है तो विक्रय मूल्य क्या होगा, आपको ये बताना है। तो एक बात ध्यान रखना बच्चों कि वस्तु का जो क्रय मूल्य होता है वो अपने आप में सौ होता है, सौ प्रतिशत। तो क्रय मूल्य हमने मान लिया कि हमारा सौ प्रतिशत है और बीस प्रतिशत लाभ पर वस्तु को बेचा जा रहा है, मतलब कि जो सेलिंग प्राइस है वो इसका, अगर ये सौ प्रतिशत है तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया बच्चे हमारा एक सौ बीस प्रतिशत हो गया। उसने कहा वस्तु का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर है दो सौ चालीस, और आपको पता है कि क्रय और विक्रय मूल्य का जो बीच का अंतर होता है उसे कोई लाभ या हानि कहते हैं, लेकिन यहाँ पे ये अंतर है दो सौ चालीस और इसने लाभ दिया है बीस प्रतिशत। इसका मीन्स ये हुआ कि जो लाभ हमारा ये बीस प्रतिशत दिया हुआ है, ये बीस प्रतिशत लाभ हमारा इस इनके अंतर के बराबर है, दो सौ चालीस रुपए के बराबर होगा। जब आपको इसका लाभ पता चल चुका है कि लाभ बीस प्रतिशत दो सौ चालीस के बराबर है, अब आप सीपी और एसपी जो चाहे वो निकाल सकते हो। इसमें पूछा विक्रय मूल्य क्या होगा, सेलिंग प्राइस आपसे पूछ रहा है और सेलिंग प्राइस है हमारा एक सौ बीस प्रतिशत। जब बीस प्रतिशत आपका दो सौ चालीस के बराबर होगा तो यहां से बच्चे हम एक प्रतिशत निकाल लेंगे, एक प्रतिशत बराबर आपका दो सौ चालीस डिवाइड बाई ट्वेंटी हो जाएगा। अब एक प्रतिशत का मान हमने यहाँ से निकाल लिया, इसको कैंसिल करें जीरो और दो से चौबीस हो जाएगा, बारह बार कैंसिल। तो एक प्रतिशत है किसके, बारह रुपए के बराबर। और हमें बताना है विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस है आपका एक सौ बीस प्रतिशत, तो एक प्रतिशत बारह के बराबर हुआ, तब एक सौ बीस प्रतिशत बराबर आपका हो जाएगा बारह इंटू एक सौ बीस। इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, बारह को एक सौ बीस से बारह बारह एक सौ चौवालीस और जीरो, तो इसका जो विक्रय मूल्य होगा वो चौदह सौ चालीस, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर। यहीं पे अगर आपको क्रय मूल्य पूछता तो इसका हम सौ प्रतिशत यानी कि एक प्रतिशत आपके बारह के बराबर है, सौ से गुणा कर देते तो बारह सौ रुपये इसका क्रय मूल्य, जो कि हमसे नहीं पूछा गया था। अगला प्रश्न देखिएगा, इसकी मैं आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा और इसका बेसिक भी कि क्या इसका बेसिक है और कैसे उससे शॉर्ट ट्रिक बनी। यदि एक विक्रेता एक कुर्सी को पंद्रह प्रतिशत लाभ के स्थान पर आठ प्रतिशत लाभ पर बेचता है तो उसको छप्पन रुपए कम मिलते हैं, कुर्सी का क्रय मूल्य क्या होगा। ऐसी कंडीशन में अगर आपको क्रय मूल्य पूछा जाता है, कॉस्ट प्राइस क्या होगा, तो आपको बस क्या करना है, जितना भी कम और अधिक उसको मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे छप्पन रुपए कम मिल रहे हैं, आपको फिफ्टी सिक्स लिखना है और इसको डिवाइड करना है दोनों जो पहले लाभ हुआ और बाद के लाभ, इन दोनों के अंतर से, मीन्स पंद्रह माइनस आठ और इंटू हंड्रेड।
चलिए हल करते हैं। 56 अपॉन पंद्रह में साठ गया सात और इंटू में हंड्रेड, सतो अठी छप्पन, सौ अठे आठ सौ, तो वो जो कुर्सी है आठ सौ रुपये की है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर। चलिए अब समझते हैं इसका बेसिक शॉर्टकट आपको समझ में आ गया। कभी भी आपको इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाए कि इतने लाभ पर बेचा है, दोबारा इतने लाभ पर, या फिर मैंने पहले इतने लाभ पर बेचा था दोबारा उसने बेचा तो इतनी हानि हो गई तो उसको इतने कम मिले, तब भी आप यही प्रोसेस लगाओगे। या फिर वो कहे कि पहले इतनी हानि पर बेचा था फिर उसको इतने लाभ पर बेचा तो बताओ उसको कितने रुपए मिलेंगे, तो सब में आप इसी मेथड के अकॉर्डिंग इसको कर सकते हो। अगर हम इसके बेसिक की तरफ ध्यान दें तो बेसिक आपका कुछ ऐसा है, तो आपको मान लेना है कि आपका कॉस्ट प्राइस यहाँ पे एक्स रुपये था, पंद्रह प्रतिशत के लाभ पर बेचा, यानी कि पहला जो एस पी वन था पहली बार जो उसने बेचा वो पंद्रह प्रतिशत लाभ, यानी कि एक सौ पंद्रह एक्स अपॉन हंड्रेड, एक्स के एक सौ पंद्रह प्रतिशत पे इसने बेचा। दूसरी बार में इसने आठ प्रतिशत लाभ पर बेचा तो एस पी टू हो जाएगा। हमारा सी पी एक्स था तो लाभ इसका आठ परसेंट है, मतलब दूसरी बार इसने एक सौ आठ एक्स अपॉन हंड्रेड पर इसको बेचा। अब इन दोनों के जो बीच का अंतर है यही तो एक सौ छप, यही तो हमें छप्पन रुपये कम मिल रहे हैं, क्योंकि एस पी वन जो है वो बड़ा है। पहले इसको ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा था, दूसरी बार में कम प्रॉफिट मिल रहा है, कितना छप्पन रुपये कम मिल रहा है। तो ऐसी कंडीशन में दोनों के जो बीच का अंतर है वही छप्पन के बराबर है। तो यहाँ से अगर हम इसको हल करते हैं तो आपका वही आएगा एक सौ पंद्रह एक्स अपॉन हंड्रेड माइनस एक सौ आठ x upon hundred is equal to fifty six. ये जो हंड्रेड है ये इधर चला जाता है और एक सौ पंद्रह में से आठ गए तो सात एक्स बराबर आपका छप्पन into hundred, x is equal to fifty six into hundred divide by seven, solve करेंगे वही आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर बच्चों? तो बस अगर हम यहाँ पे शॉर्ट की बात करें तो जितने भी कम अधिक मिलेगा ये आपको लिखना है, डिवाइड बाय जो भी लाभ हानि है इनका अंतर लिखना है और इंटू हंड्रेड। अब देखते हैं next question, question number third. Question number third भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी है। चलिए समझते हैं इसको कैसे करना है। एक रेडियो उसके अंकित मूल्य के तीन बटा चार पर खरीदता है, यानी कि जो भी रेडियो के ऊपर मान अंकित है उस मान पर नहीं, उससे कुछ कम में खरीदता है तथा इस पर अंकित मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक पर बेच देता है। एक का लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो आप ऐसे मान के चलिए कि उस रेडियो के ऊपर जो उसका अंकित मान था, प्रिंटिंग प्राइस था, वो आप मान लीजिए सौ रुपये, क्योंकि सौ की कैलकुलेशन बच्चों को आसान पड़ती है इसलिए। तो ये सौ रुपये की थी, लेकिन उसने सौ में नहीं खरीदी, उसके तीन बटा चार में खरीदी। मीन्स अगर यहाँ पे हम कॉस्ट प्राइस की बात करें क्रय मूल्य की, तो वो तीन बटा चार इंटू हंड्रेड, क्योंकि सौ के तीन बटा चार पे खरीदी, चार से सौ कटेगा पच्चीस, पच्चीस या पिछहत्तर, यानी कि वो पिछहत्तर रुपये में उसने खरीद के लाया सौ रुपये की वस्तु को। लेकिन जब बेचने की बारी आई तो उसने बीस प्रतिशत अधिक पर बेचा। अगर हम यहाँ पे सेलिंग प्राइस की बात करें तो सौ रुपये की वस्तु थी, बीस प्रतिशत अधिक पर बेची, तो सौ के एक सौ बीस प्रतिशत पर इसने इसको बेच दिया। तो ये वस्तु इसने सौ रुपये की वस्तु को एक सौ बीस पर बेचा। प्रतिशत निकालने की जरूरत नहीं होती है, सिंपल सी बात है, जितने अधिक पर बेची सौ में उतना ही अधिक करके लिख दीजिए, क्योंकि सौ के साथ परसेंटेज वैल्यू सेम ही रहती है, वो कभी भी वैल्यू चेंज नहीं होती।
तो अब यहाँ पे देखिए सौ रुपये की वस्तु थी जिस पे ऊपर सौ रुपये लिखा हुआ था, लेकिन उसने खर्च किए केवल सेवेंटी फाइव और उसको बेच दिया एक सौ बीस रुपये का। अब ये हमसे पूछ रहा है कि एकल लाभ प्रतिशत क्या होगा, तो पहले पता करो ना इसका लाभ कितना हुआ। लाभ is equal to क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, जितने में बेचा और जितना खर्च किया था, एक सौ बीस रुपये का इसने बेचा और केवल सेवेंटी फाइव रुपीज इसने खर्च किए थे। माइनस करेंगे एक सौ बीस और यहाँ पे पिछहत्तर में इसने बेचा तो टोटल कितना लाभ हुआ, यहाँ पे इसको इसको देखिए माइनस कर दिए, दस में से पाँच गए आपका पाँच बचा और इधर बचा ग्यारह में सात गया चार, तो कितना हुआ पैंतालीस रुपये का इसको प्रॉफिट हुआ। अब देखिए पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ किस पर, सौ पर नहीं निकालेंगे, सेवेंटी फाइव पर, जो इसने अपना खर्च किया था उसी पर ही तो निकाला जाता है। तो यहाँ पे हम निकालेंगे बच्चे profit percentage is equal to क्या हो गया, प्रॉफिट अपॉन सीपी कितना है सेवेंटी फाइव और इंटू हंड्रेड। यहाँ पे सोल्व करेंगे पच्चीस चौका सौ और पच्चीस तिया पिछहत्तर और तीन से पैंतालीस कटेगा पंद्रह बार, पंद्रह चौका साठ, तो यहाँ पर इसको साठ परसेंट का लाभ हो गया है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों, कमेंट बॉक्स में बताना आपको समझ में आया या नहीं आया। इंपॉर्टेंट सवाल है, इसी तरह के सवाल पेपर में आएंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये तो काफ़ी ईजी है और इसका आंसर आप ही लोग दोगे, बस मैं आपको हिंट देता हूँ। एक वस्तु सात हज़ार पाँच सौ में खरीदी, आठ हज़ार चार सौ में बेच दी, तो बताओ लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो यहाँ पे वस्तु को खरीदा गया सात हज़ार पाँच सौ रुपये का और इसको फिर बेचा गया आठ हज़ार चार सौ रुपये का। तो क्यों ना पहले आप पता कर लो इसको कितना प्रॉफिट हुआ, क्योंकि कम में खरीदा है ज़्यादा में बेचा, तो आठ हज़ार चार सौ में से सात हज़ार पाँच सौ आप माइनस कर दोगे, जीरो जीरो फोर्टीन में से फाइव गया नाइन, तो यहाँ पे इसको नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ। हमसे पूछा है प्रॉफिट परसेंटेज बताओ, तो आपको पता है ना profit into C P into hundred, profit नौ सौ रुपये का हुआ किस पर, सेवेंटी फाइव हंड्रेड पर और इंटू हंड्रेड। यहाँ से सोल्व करेंगे, जीरो से जीरो आपकी कैंसिल हो जाएगी। फिर इसको पाँच से काट दीजिए, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पाँच एकम पाँच बचे कितने चार, पाँच अट्ठे चालीस और जीरो, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह दूनी तीस, तो इसको बारह परसेंट का क्या हुआ प्रॉफिट। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, इस प्रश्न में क्या है, वस्तु को खरीदा भी गया और फिर इस वस्तु के ऊपर कुछ पैसे भी खर्च कर दिए गए हैं और उसके बाद इसको बेच दिया गया, तब आपको बताना प्रतिशत लाभ या हानि क्या हुआ। तो यहाँ पर उसने वस्तु को खरीदा, तो अगर हम यहाँ पे टोटल कॉस्ट प्राइस है, मैंने बताया था कॉस्ट प्राइस होता है जो आप टोटल खर्च करते हो। मेज इसने बारह सौ रुपये की खरीदी, यानी कि बारह सौ रुपये की मेज है, लेकिन अभी इसने और भी खर्च किए, दो सौ रुपये मरम्मत पर खर्च किए, तो यानी कि दो सौ रुपये जो आपके प्लस होते हैं, जो भी हम एक्स्ट्रा ओवरहेड चार्जेस खर्च करते हैं, वो हमेशा हमारा सीपी में ही जोड़ा जाता है। तो वस्तु थी बारह सौ रुपये की, दो सौ रुपये इसने खर्च किए, तो टोटल इसका जो सीपी है वो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज हो जाएगा। जब बेचने की बात आई सेलिंग प्राइस की, तो इसने ये सोलह सौ अस्सी का बेच दिया। अब हमें बताना है कि इसको कितना परसेंटेज प्रॉफिट हुआ।
यानी कि लाभ हुआ या हानि। तो बच्चे देखो यहाँ पे इसमें लाभ ही हुआ है क्योंकि कम की खरीदी और ज़्यादा की बेची। तो अब हम देखते हैं कितना लाभ हुआ। लाभ इजकल टू होता है एस पी यानी कि सेलिंग प्राइस और माइनस कॉस्ट प्राइस। यहाँ पे हम इसको माइनस करेंगे सोलह में से चौदह सौ, तो दो सौ अस्सी रुपये जो है वो इसका प्रॉफिट हो जाएगा। अब आप जानते हो बच्चा प्रॉफिट परसेंटेज इजकल टू होता है profit upon C P into hundred. इस फॉर्मूले के यूज से आप लोग प्रॉफिट परसेंटेज निकालोगे। तो इसमें इस फॉर्मूले के यूज कर कर आप मुझे बताओगे कि प्रॉफिट परसेंटेज आपका कितना हुआ। इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देना। और अगर आप यहाँ तक क्लास में आ गए हैं तो इसका मतलब आप सीरियसली अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो आपको सारे अपडेट और जो भी आपके डाउट्स हैं वो मैं यहाँ से क्लियर आपको करा दूंगा। बस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आने वाले सारे अपडेट, फॉर्म कब आ रहा है, एडमिट कार्ड कब आ रहा है, कैसे भरा जाएगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या एज होगी, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेगी। चलिए आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं। बाकी अगली क्लास में आपको मैं ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूँ और इनमें से जो जो क्वेश्चन आपको आते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दे दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।